मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं पोल्ड स्काई दोस्तों घर को साफ सुत्रा रखना बेहद जरूरी है पर कई बार सीलन की वज़ा से दीवारों पर फंगस जमा होने लगती है और इसकी वज़ा से घर में बद्बूर शुरू हो जाती है इस परिशानी को दूर करना कोई आसान काम नहीं है लेकिन कुछ घरेलो उपायों को अपना कर आप इससे जंजट से छुटकारा पा सकते हैं और यह घरेलो उपाय कौन से हैं या आज हम आपको बताएंगे बात करेंगे सबसे पहले सिर्का की सिर्का सीलन के कारण पैदा होने वाली फंगस को दूर करने का सबसे बढ़िया उपाय है यह 82 प्रतिशत तक सीलन के किटाड़ों को मार्ट देता है इसके अलावा कैमिकल योगत क्लीनर से सिर्का ज्यादा सुरक्षित भी होता है पानी और सिर्के को बराबर मातरा में मिला कर स्प्रे बोतल में डाल दें इसके बाद इसे फंगस वाली दीवार पर स्प्रे करने और एक घंटे के लिए इसी तरह रहने दें इसके बाद इसे कपड़े से साफ कर लें कुछ दिनों बाद इस प्रक्रिया को दोबारा फिर से दोहराएं, आप देखेंगे कि फंगस आपकी दिवारों पर नहीं पड़ेंगे, बात करेंगे हाइट्रोजन पैरॉकसाइड की, हाइट्रोजन पैरॉकसाइड आपको किसी भी केमिस्ट की शॉप पर आराम से मिल जाए इसमें मौजूद अंटिफंगल अंटिबैक्टीरियल गुण आपके कपड़ों, दिवारों, फर्श, बात्रोम आदे की फंगस को दूर करने का काम करते हैं, और सबसे चीबात यह है कि इससे दिवारों का रंग भी फेड नहीं होता, इसे इस्तमाल करने का तरीका यह है कि आप हाइड्रोजन पैरोकसाइट को एक स्प्रे बॉटल में डाल दें और इसके बाद इसे दिवारों पर स्प्रे करें, 10-15 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ कर रख दें, उसके बाद इसे किसी साफ कपड़े से पोच दें, आप देखेंगे कि दिवारों का फंगस दू बात करेंगे बेकिंग सोडा की, रसोई में इस्तिमाल होने वाला बेकिंग सोडा साफ सफाई में भी आपके बहुत काम आ सकता है, अगर आप स्प्रे बोटल में पानी डाल कर एक चौथाई टेबल स्पून बेकिंग सोडा डाल दें और इसे दिवारों पर स्प्रे करें औ और एक टी स्पून टी च्री ऑल डालनें, दीवार की फंगस वाली जगह पर ये स्प्रे करें, इसके बाद इसे पानी से साफ ना करें और सूखने दें, दोबारा 15-20 मिनट के बाद इसे साफ कपड़े से जाड़ दें, आप देखेंगे कि दीवारों की फंगस दूर हो चुक बहुत जल्द मिलेंगे, ऐसे ये कुछ और छोटे-छोटे से नुस्कों के साथ फलाल अभी के लिए बूल्ड स्काई में पसितना ही